साथ सुत्री मांगो को लेकर फार्मसिस्ट पिछले 25 दिनों से आंदोलन कर रहे हैं आपको बता दे लगातार धरना प्रदर्शन और रैली निकाली जा रही है लेकिन इसके बावजूद भी मांगो पर सहमती नहीं बनने के बाद फार्मसिस्ट आज से प्रदेश भर में सामुईत अवकाश पर चले गए हैं आज SMS के सामने फार्मसिस्टों ने जमकर नारेबाजी की और चेताव नी दी कि अगर उनकी मांगे नहीं मानी गई तो आंदोलन आगी भी जारी रहेगा अस्पतार में विरोध कर रहे हैं फार्मसिस्टों से बात की हमारे संबादता सत्वीर सिंग राठोड ने देखिए आंदोलन की रहा पर फार्मसिस्ट हैं और लगातार अपनी मांगो को लेकर 25 दिन हो चुके हैं लेकिन इसके बावजूद भी अभी तक कोई भी वारता का जो नियोता है वो नहीं मिला और आज उन्होंने कारे का बाईसकार कर दिया है ऐसे में अब जो वैवेस्ता है वो भी बिगणने वाली है और अभी बड़ी संक्या में जो फार्मसिस्ट है वो अभी सुब्डेन के जो ओफिस है वहाँ पर बाहर डटे हुए है और जमकर जो नारे बाजी है वो यहाँ प जो वारता के लिए एक परतनेदी मंडल गया जरूर था लेकिन वारता पर सहमती नहीं बन पाई जिसके कारण से जो नाराज की है वो फार्मसिस्ट में बिगरती हुई जा रही है जिसके बाद में अब उन्होंने पूरी तरीके से जो कारे का बाईसकार यहां पर कर दिया ह ऐसे में जो घुसा है वो यहां पर देखने को मिल जा है और पूरी तरीके से फार्मसिस ने चेतावनी दिये कि वो आप आंदोलन की राप पकर चुके हैं और आगे आने वाले समय के अंदर पूरी तरीके से इस तरीके से चलता रहेगा उन्होंने जो यह भी चेतावनी दि था कल 24 में दिन सरकार ने हमें बुलाया एक कमेटी बना के उपसासन सचीव डियेस थर्ड मेडिकल डिपार्टमेंट ने उसमें निदेशक साब भी थे डारेक्टर पीएच साब भी थे और विते भाग का जो परतिनीदी था वहां पर उपस्तित नहीं रहे जिन पर कोई डिस भी जारी नहीं किये और साथ सुत्री मांगों में प्रमुक मांगा हमारी वेतन बत्ते हैं सभी मेडिकल डिपार्टमेंट में अन्ने संवर्ग है नर्सेज है रेडियोग्राफर है लैब टेक्निशियन है सभी को सभी परकार के वेतन बत्ते दिये जा रहे हाली में वेतन ब अगर सरकार ने कोई सुनवाई नहीं करी तो फिर से कारिय बैसकार रहेगा और अगर कोई कमेटी भुना के दुबारा सेकेटरी लेवल की कोई वारता होती है तो फिर हम आगे सोचेंगे अन्यता मैनिस्चित काली नर्ताल पे जाएंगे और अगर मरीजों को कोई परेशा नह होती है तो उसकी समस्त जिम्यदारी सरकार की होगी आज ये इस्तती हो गई है कि आज इनको सामुक अपकास पर जाना पड़ा और क्यों आखिर इस तरह की चीजें हो जाती है क्योंकि आप लगातार पहले परदशन भी कर रहे थे क्या अभी इस दोरान किसे हुआ क्योंकि अब तो मरीजों की जो परिशानिया वो भी बढ़ेगी क्योंकि दवाया नहीं मिल पाएगी तो ऐसे में परिशानिया उनके लिए भी बढ़तीव नजरा रही है ये जित्ती भी योजना है मुकमंत रिशुल दवाय योजना हो चाहे चरंजी भी स्वास्त वीमा योजना हो निरोगी राजस्तान हो सीनियर सिटीजन वली योजना हो साथ में लाइफ लाइफ लाइन हो सेंट्रल स्टोर हो डी डवलू हो आरमस्यो फार्मसिस प्रतेग जगे पर अपनी 24 इंटू 7 सेवाएं दे रहा है लेकिन उसकी जायज माग हैं बेतन विसंगती जो की कापी सालो से बनी हुई है भटनागर कमेट्री से ग्रेट पे 42 करने की उसको आज तक पूरा नहीं किया जा रहा है और बहुत बड़ी विसंगती हो गई है एक भी भत्ते फार्मस्यों किसी प्रकार के दे नहीं है मरीजय को किसी भी तरह की परिशानी होगी इसके लिए राजसरकार ज मांगे उसको मानने में तो कहीं कोई दिक्कत नहीं है और हमारे जो साती है पेसी वाले वो रिकोर्ड का ओपलाइन संधारन करते हैं चार-चार सो मरीजों को दवाईय देते हैं उसके अधास से लिखरी के रेइस्टर भर रहे है इस डीजिटल की युग में आज भी देखो हैं बारता के लिए आज ही बुला जाता है डियोपी सेक्रेटरी लेबल फाइनेंस सेक्रेटरी लेबल की बारतों की हम जाने को तयार हैं क्योंकि बारता से समाधान निकलेगा लेकिन फिलाल वेतन वीज संगति सईदु साथ सूत्रिय जो इनकी मांगे हैं उसको लेकर जो विरोध और प्रदर्शन लगातार किया जा रहा था 25 दिन हो चुके थे लेकिन इसके बावजूद भी इनकी जो मांगों पर कोई विचार नहीं किया गया जिसके बाद में आज इनका जो आंदोलन है वो आगे भी जारी रहेगा जिस तरीके से इनकी परिशानी भी बढ़न जेपो